Hello friends, welcome to YouTube channel G K N G S optional. आज हम लोग बात करने वाले हैं पॉलिटी के एक important topic evolution and framing of the constitution, यानी कि संविधान का विकास और उसके निर्माण के बारे में। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि संविधान को बनाने में कौन-कौन से एक्ट एंड रिफॉर्म्स यानी कि अधिनियम और सुधार लाए गए, इन पर हम लोग क्वेश्चन करेंगे। फ्रेंड्स, अगर आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, the demand for forming a constituent assembly was put forward by whom? संविधान सभा बनाने की मांग किसके द्वारा रखी गई थी? बताइए इसका आंसर क्या होगा। इसका सही उत्तर होगा option number C, M N Roy. M N Roy ने constituent assembly बनाने के लिए पहली बार मांग रखी थी। आप इसे याद रखेंगे, आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा ये क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number two, name the first governor general of Bengal. Bengal के पहले Governor-General का नाम बताइए। इसका सही उत्तर होगा option A, Warren Hastings. Warren Hastings Bengal के पहले Governor-General थे, आप इसे याद रखेंगे। और एक और बात, ये जो Governor-General बने थे बंगाल के, किस रेगुलेटिंग एक्ट के तहत बने थे, किस एक्ट के तहत बने थे? तो इसका आंसर होगा regulating act of 1773। Regulating act of 1773 के तहत बंगाल के Governor-General वारेन हेस्टिंग्स बने थे। Number third, regulating act of 1773 laid the provisions for the establishment of Supreme Court act. 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट में उच्चतम न्यायालय की स्थापना के प्रावधान रखे गए। कहाँ रखे गए थे? मुंबई में, मद्रास में, पुणे में, कोलकाता में। इसका सही उत्तर होगा option D, Kolkata. Option D Kolkata में रखे गए थे, आप इसे याद रखेंगे। और इस सुप्रीम कोर्ट के पहले जज थे सर एलिजाह इम्पे, आप इसे याद रखेंगे। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं, sir Elijah Impey was the chief justice of this court. इस कोर्ट के पहले जज थे sir Elijah Impey. Next question है question number four, which act made the commercial functions of the company separate from the political function? किस अधिनियम ने कंपनी के वाणिज्यिक कार्यों को राजनीतिक कार्यों से अलग कर दिया? इसका सही उत्तर होगा option A, Pitt's India act 1784। Pitt's India act 1784, आप इसे याद रखेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है question number five, name the first governor general of India. First governor general of India, Bharat के पहले Governor-General का नाम बताइए। इसका सही उत्तर होगा option A Lord William Bentinck. Lord William Bentinck India के पहले Governor-General थे। और बंगाल के पहले Governor-General कौन थे? वारेन हेस्टिंग्स। आप इसे याद रखेंगे। एम्पावर्ड बाय चार्टर एक्ट 1833 और Lord William Bentinck first governor general of India बने थे, किस एक्ट के तहत बने थे? तो वो एक्ट था चार्टर एक्ट 1833, चार्टर एक्ट 1833। आप इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number six, which act introduced upon competition for Indians in civil services. किस अधिनियम ने सिविल सेवा में भारतीयों के लिए खुली प्रतियोगिता की शुरुआत की? इसका सही उत्तर होगा option C charter act 1853। Charter act 1853 ने सिविल सेवा में भारतीयों के लिए खुली प्रतियोगिता की शुरुआत की। आप इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number seven, name the first viceroy of India. First viceroy of India, Bharat के प्रथम वायसराय का नाम बताइए। इसका सही उत्तर होगा option B Lord Canning. Lord Canning India के पहले वायसराय थे। आप इसे याद रखेंगे। और बात, government of India act 1858 change the designation of governor general as viceroy. Government of India act 1858 यानी कि भारत सरकार अधिनियम अठारह ने Governor-General से वायसराय बना दिया, यानी कि जो डेजिग्नेशन था पहले Governor-General वो किस में चेंज हो गया? वायसराय में। आप इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number eight, by which act, by which act Indians were given space in legislative council of viceroy. Viceroy की विधान परिषद में भारतीयों को किस अधिनियम द्वारा स्थान दिया गया था? इसका सही उत्तर होगा option A Indian council act 1861। Indian council act 1861, आप इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number nine, portfolio system, portfolio system which laid the foundation of cabinet system in India was introduced by whom? Bharat में कैबिनेट प्रणाली की नींव रखने वाली पोर्टफोलियो प्रणाली किसके द्वारा शुरू की गई थी? ये क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, आप इसे याद रखेंगे। इसका सही उत्तर होगा option A Lord Canning. Lord Canning ने शुरू की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number ten, The first Indian member of Viceroy Executive Council is. Viceroy की कार्यकारी परिषद के पहले भारतीय सदस्य हैं, उनका नाम क्या है? सत्येंद्र नाथ, सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा है, सत्येंद्र नाथ बनर्जी है, एम एन रॉय है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, इनमें से कौन है? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा। आप इसे याद रखेंगे, सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा वायसराय की कार्यकारी परिषद के परिषद के पहले भारतीय सदस्य थे। आप इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 11, August offer 1940 was introduced by whom? अगस्त प्रस्ताव 1940 किसके द्वारा पेश किया गया था? इसका सही उत्तर होगा option B Lord Linlithgow. Lord Linlithgow, आप इसे याद रखेंगे, लॉर्ड लिलिनथगो। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 12, dominion status concept is dead as doornail was said by whom? Dominion status concept एक मुर्दे की तरह है, किसके द्वारा कहा गया था? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए जवाहरलाल नेहरू। जवाहरलाल नेहरू ने डोमिनियन स्टेटस कंसेप्ट को एक मुर्दे की तरह कहा था। आप इसे याद रखेंगे, आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 13, by which plan India was separated? Bharat को किस योजना द्वारा अलग किया गया था? इसका सही उत्तर होगा माउंटबेटन plan. ये सबको मालूम होगा, माउंटबेटन plan द्वारा भारत को पाकिस्तान से अलग किया गया था। आप इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 14, cabinet mission came to India in which year? Cabinet mission came to India in which year? Cabinet mission Bharat में किस वर्ष आया था? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी 1946। 1946 में Cabinet Mission India में आया था। Question number 15, Clement Attlee declared British rule in India would end by. Clement Attlee ने घोषित किया कि भारत में ब्रिटिश शासन समाप्त हो जाएगा। कब तक समाप्त हो जाएगा? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी थर्टींथ जून 1948। ब्रिटिश सरकार ने घोषित किया था कि भारत में ब्रिटिश सरकार 30 जून 1948 तक खत्म हो जाएगी, लेकिन बीच में माउंटबेटन plan आने के बाद इसको रद्द कर दिया गया और माउंटबेटन plan को एक्टिव कर दिया गया। इसलिए भारत थर्टींथ जून 1948 को आज़ाद न होकर 15 अगस्त 1947 को ही आज़ाद हो गया। आप इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 16, who was the first governor general of independent India? स्वतंत्र भारत के प्रथम Governor-General कौन थे? इसका सही उत्तर होगा option C Lord Mountbatten. Lord Mountbatten India के independent India के पहले Governor-General थे। और C Rajagopalachari, C Rajagopalachari independent India के इंडियन Governor-General, पहले Governor-General थे। आप इसे याद रखेंगे, सी राजगोपालाचारी भारत के पहले Governor-General थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 17, INC demanded the formation of constituent assembly in, Congress ने संविधान सभा के गठन की मांग की, कब की? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी 1935। 1935 में आईएनसी ने, कांग्रेस ने constituent assembly की मांग की थी। आप इसे याद रखेंगे। इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट्स है, देख लेते हैं हम लोग। Constituent assembly elected according to the cabinet mission plan 1946। Constituent assembly का जो इलेक्शन हुआ था किसके अकॉर्डिंग टू अकॉर्डिंग हुआ था? Cabinet Mission plan 1946 के अकॉर्डिंग हुआ था। Constituent assembly met for the first time on 9th December 1946। Constituent assembly पहली बार कब मिली? 9th दिसंबर 1946 को। आप इसे याद रखेंगे, दोनों इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 18, who was the elected president of constituent assembly? संविधान सभा के निर्वाचित अध्यक्ष कौन थे? इसका सही उत्तर होगा option B doctor Rajendra Prasad. Doctor Rajendra Prasad. जो सच्चिदानंद सिन्हा थे ये इलेक्टेड प्रेसिडेंट नहीं थे, बल्कि इनको इंटरिम गवर्नमेंट का, इंटरिम constituent assembly का हेड बनाया गया था। ये मात्र 2 दिन के लिए थे, आप इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 19, who was appointed as the constituent constitutional adviser? संवैधानिक सलाहकार के रूप में किसे नियुक्त किया गया था? इसका सही उत्तर होगा option A B N Rao. B N Rao को संवैधानिक सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया था। आप इसे याद रखेंगे, आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 20, constituent assembly, constituent assembly took how many days to frame the constituent constitution? संविधान सभा को संविधान बनाने में कितने दिन लगे? इसका सही उत्तर होगा 2 years 11 months and 18 days. कितने दिन? 18 डेज, 2 साल 11 महीना और 18 दिन लगे थे। आप इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 21, first amendment, first amendment to the constituent was passed in. संविधान में पहला संशोधन पारित किया गया था, कब किया गया था? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी 1951 में। 1951 में पारित किया गया था और 1951 से 52 में पहली बार इलेक्शन हुआ, पार्लियामेंट का इलेक्शन हुआ था।
Question number 22, amendment of constitution was taken from the constitution of which country? संविधान का संशोधन किस देश के संविधान से लिया गया है? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी साउथ अफ्रीका। इसका सही उत्तर होगा option D South Africa. Next question है question number 23, which of the following, which of the following provisions were taken from the constitution of USA? निम्नलिखित में से कौन सा प्रावधान संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से लिया गया था? इसका सही उत्तर होगा option D fundamental duties. Option D fundamental duties. Fundamental duties को अमेरिका के संविधान से लिया गया था, आप इसे याद रखेंगे। और जो डीपीएसपी है इसको लिया गया था आयरलैंड से, आयरलैंड, आप इसे याद रखेंगे। सिंगल सिटीजनशिप, एकल नागरिकता कहाँ से लिया गया था? यूके से, यानी कि ब्रिटेन से। फंडामेंटल ड्यूटीज कहाँ से लिया गया था? ये लिया गया था यूएसएसआर, यानी कि अभी रसिया हो गया है। अब इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 24, the concept of judicial review in India was adopted, has been adopted from the constitution of. Bharat में न्यायिक समीक्षा की अवधारणा को किस संविधान से अपनाया गया है? इसका सही उत्तर होगा option B USA, option B USA. आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 25, the distribution of power between centre and states as in the constitution is based on which of the following plans. Bharat के संविधान के अनुसार केंद्र और राज्यों के बीच शक्ति का वितरण निम्नलिखित में से किस योजना पर आधारित है? इसका सही उत्तर होगा option C government of India act 1935। इसका सही उत्तर होगा option C government of India act 1935। अब इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 26, separate electorate for Muslims was introduced under. मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन क्षेत्र की शुरुआत किसके तहत की गई? इसका सही उत्तर होगा option number A Morley Minto reforms 1909, 1909 का मोर्ले मिंटो रिफॉर्म्स के तहत शुरुआत की गई थी। आप इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक और इसमें एक पॉइंट है, election for the first time in India was introduced. और जो मोर्ले मिंटो रिफॉर्म्स है इसी के तहत पहली बार India में इलेक्शन भी हुआ था। इसे भी याद रखेंगे आप कि पहली बार भारत में इलेक्शन किस रिफॉर्म के तहत हुआ था? Morley Minto reforms 1909।
फ्रेंड्स, इस प्रकार मैंने framing of the constitution and its evolution से रिलेटेड 26 क्वेश्चन कराया। उम्मीद करूंगा ये आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण हो। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।